तकरीबन 45 सालों के बाद ऐसा हो रहा है कि जब poland की धरती पर कोई भारतीय प्रधानमंत्री कदम रखेगा। जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने दो दिवसीय poland दौरे पर आ रहे हैं और इस दौरे को लेकर जो भारतीय हैं और स्थानीय प्रशासन तैयारियां शुरू कर चुका है। इस वक्त हम poland की राजधानी वार्सा में मौजूद हैं और हमारी मौजूदगी ठीक प्रेसिडेंट हाउस के बाहर है। यहीं पर poland के राष्ट्रपति जो मिस्टर एंड्रयूज सेबेस्टियन डूडा हैं वो रहते हैं और प्रधानमंत्री की उनसे मुलाकात है। इसके साथ साथ जो poland के प्रधानमंत्री हैं डोनाल्ड टस्क, उनसे भी मुलाकात, बातचीत और द्विपक्षीय वार्ता का कार्यक्रम रखा गया है। भारत के लिहाज से यूक्रेन युद्ध के बाद poland की भूमिका बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो गई है। जब यूक्रेन और रशिया में युद्ध हुआ था तो तमाम भारतीय छात्रों को निकालने के लिए poland का ही वो रास्ता था जिसको अख्तियार किया गया था। यहीं पर तमाम अधिकारियों ने कैंप किया था और यूक्रेन से छात्रों को निकालने के बाद poland में ही रुकवाने का इंतजाम किया गया था। रशिया दौरे को पूरा करने के बाद तकरीबन एक महीने के बाद अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूक्रेन जा रहे हैं और यूक्रेन जाने से पहले वो poland में लैंड करेंगे और उसके बाद यहां से वो यूक्रेन के लिए रवाना होंगे। इस लिहाज से ये दौरा बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और poland सामरिक और रणनीतिक हिसाब से भारत के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। poland और भारत के संबंध कई दशकों से बहुत ज्यादा मधुर रहे हैं, लेकिन उन संबंधों में एक और कदम आगे बढ़ते हुए प्रधानमंत्री के दौरे को देखा जा रहा है और ये जो संबंध होंगे और ज्यादा महत्वपूर्ण होंगे। हमारी मौजूदगी इस वक्त poland की राजधानी वार्सा में मौजूद है और तमाम जो भारतीय हैं, लगभग 20 से पच्चीस हजार ऐसे भारतीय हैं जो poland के अलग अलग इलाकों में रहते हैं। इसमें अलग अलग सेक्टर से लोग हैं, एजुकेशन सेक्टर से हैं, IT sector से हैं, business सेक्टर से हैं। इसके अलावा पांच हजार से ज्यादा ऐसे छात्र भी हैं जो poland में रहते हैं। ये तमाम लोग बहुत ज्यादा उत्साहित हैं क्योंकि लंबे अरसे के बाद, लगभग चार दशक के बाद ऐसा मौका आया है जब उनके देश के प्रधानमंत्री जहां पर आ रहे हैं और उसको लेकर तैयारियां की जा रही हैं। द्विपक्षीय वार्ता का कार्यक्रम रखा गया है, प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात का कार्यक्रम रखा गया और इस दौरान प्रधानमंत्री लगभग 24 घंटे तक poland की धरती पर मौजूद रहेंगे। 21 तारीख की शाम वो यहां पर आ जाएंगे और 22 तारीख की शाम यूक्रेन के लिए रवाना हो जाएंगे। इस दौरान प्रधानमंत्री कई सारी घोषणाएं भी कर सकते हैं और भारतीय इस दौरे से बहुत ज्यादा उत्साहित नजर आ रहे हैं और poland प्रशासन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगमन को लेकर तैयारियां शुरू कर चुका है।